नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 अक्टूबर के Results की, साथ ही साथ 6 अक्टूबर के Schedule की। हम बताएँगे कि 5 अक्टूबर के दिन भारतीय Wrestlers के मैचेस के क्या क्या Results रहे और आने वाले दिनों में या फिर आने वाले राउंड्स में आप सभी को कौन कौन से भारत के Wrestlers खेलते हुए नज़र आने वाले हैं। तो चलिए पहले Results की ओर नज़र डालते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पिंकी के मुकाबले की, जिनका था ब्रॉन्ज मेडल मैच। लेकिन पिंकी को हार का सामना करना पड़ा और वो इस ब्रॉन्ज मेडल मैच को पाँच दो से हार गई और यहीं से ही ब्रॉन्ज मेडल जीतने की जो उम्मीद थी वो भी ख़त्म हो गई। अगले मुकाबले की बात करते हैं तो वो रहा किरण का। किरण क्वार्टर फाइनल्स में पहुंच गई थी, जहां पे उनका मुकाबला था टोक्यो ओलंपिक्स की सिल्वर मेडलिस्ट यूएसए की खिलाड़ी से। लेकिन इस क्वार्टर फाइनल्स के मुकाबले को किरण को हार का सामना करना पड़ा बाय फॉल। यूएसए की रेसलर ने किरण को हरा दिया। पूजा के मुकाबले का भी कुछ यही हाल रहा और वो भी जापान की रेसलर से हार गई। ज़ीरो ग्यारह से उन्हें इस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। वहीं भतेरी को भी हार का सामना करना पड़ा, वो रशिया की रेसलर से ज़ीरो आठ से अपने मुकाबले को हार गई। वहीं कल के दिन का आखिरी मुकाबला रहा हैनी का। हैनी का मुकाबला रशिया की रेसलर से था, लेकिन इस मुकाबले का नतीजा भी कुछ पिछले नतीजों की तरह ही रहा, जो कि था हार, और हैनी इस मुकाबले को ज़ीरो दस से हार गई। तो ये तो थे 5 अक्टूबर के सभी मुकाबले के नतीजे। अब नज़र डालते हैं 6 अक्टूबर के Schedule की ओर। तो 6 अक्टूबर के Schedule की ओर नज़र डालते हुए सबसे पहला मुकाबला 2 बजे से ही शुरू होगा, जो कि रहने वाला है 57, 59, 68 और 72 केजी वुमेन्स फ्री स्टाइल की क्वालिफिकेशन राउंड्स। उसके अलावा 2 बजे से ही 50 केजी, 53, 65 और 76 केजी वुमेन्स फ्री स्टाइल के रेपचेज राउंड्स होंगे। वहीं उसके बाद काफ़ी बड़े ब्रेक के बाद रात को दोबारा से मुकाबले सवा आठ बजे से शुरू हो जाएंगे, जो कि रहने वाले हैं 57, 59, 68 और 72 केजी वुमेन्स फ्री स्टाइल के सेमीफाइनल्स। और आज के दिन के आखिरी मुकाबले शुरू होंगे रात साढ़े नौ बजे, जो कि रहेंगे 50, 53, 65 और 76 केजी वुमेन्स फ्री स्टाइल के फाइनल्स। तो ये थी हमारी आज की वीडियो आप सभी के लिए, जिसमें हमने बता दिया है सारा Schedule और Results. तो आप सभी को अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और साथ ही ऐसी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट जानने के लिए आप सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। So thank you everyone.